नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News की डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली update surface to air missile system की तरफ से है। अभी अगर हमारी सभी existing surface to air missile system की बात करें तो इसमें S four hundred system सबसे ज़्यादा दूरी तक स्ट्राइक कर सकता है और इसकी रेंज करीब 400 किलोमीटर तक है। लेकिन इसके बाद हमारे पास जो surface to air missile system मौजूद है, चाहे वह कास हो जाए, एम आर साम हो जाए, एल आर साम हो जाए, उनकी रेंज 100 किलोमीटर से कम है। जिस वजह से DRDO की तरफ से एस फोर हंड्रेड सिस्टम को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए और ये जो 100 किलोमीटर से लेकर 400 किलोमीटर के बीच के गैप को मेकअप करने के लिए अपनी एक देसी एस फोर हंड्रेड सिस्टम की तरह surface to air missile system को डेवलप करना Start किया गया था। क्योंकि वैसे भी अभी रशिया के ऊपर काफ़ी सारे सैंक्शंस को लगाया जा चुका है, तो आगे चल के ज़रूरत पड़ने पर रशिया से कोई भी एडिशनल एस फोर हंड्रेड सिस्टम को इमीडिएट एक्वायर करने में काफ़ी परेशानी होने वाली है। तो इसी वजह से project kusha को इनिशिएट किया गया था, जिसमें पहले बताया गया था कि DRDO की तरफ से दो नए मिसाइल को डेवलप किया जाएगा जो कि 250 किलोमीटर और 350 किलोमीटर की दूरी तक स्ट्राइक कर पाएंगे। लेकिन अभी पता चला है कि इसमें अभी एक और मिसाइल को भी डेवलप किया जाने वाला है जिसकी रेंज 150 किलोमीटर होने वाली है। तो कुल मिलाकर project kusha के अंदर टोटल तीन मिसाइल डेवलप होने वाले हैं। और अभी अच्छी बात यह कि अभी इस प्रोजेक्ट के अंदर डेवलप किए जाने वाले मिसाइल की इनिशियल डिजाइन कंप्लीट होने वाला है। अब जैसे कि हम फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट्स को यानी कि स्टेल्थ टेक्नोलॉजी को हासिल करने की रेस में हमारे दुश्मन देशों के मुकाबले काफ़ी पीछे पड़ गए हैं, तो अभी DRDO की तरफ से इस गैप को मेंटेन करने के लिए और हमारी डिफेंसिव पावर को बेहतर करने के लिए देसी एस फोर हंड्रेड सिस्टम को जल्दी से जल्दी तैयार करने की कोशिश किया जा रहा है। प्लान के मुताबिक 2026 तक इन सिस्टम की पहली टेस्टिंग को Start किया जाएगा और इसके बाद 2028 से 2029 के बीच इनको मास प्रोडक्शन में एंटर किया जाएगा और इनको पूरी तरीके से अभी फास्ट ट्रैक मोड में डेवलप करने की कोशिश की जा रही है। और इसके अंदर डेवलप किए जाने वाले मिसाइल की खास बात ये होने वाली कि ये फाइटर जेट के अलावा UAVs, stealth aircraft, ballistic missiles और क्रूज मिसाइल को भी इंटरसेप्ट कर सकेंगे, जो कि एक सिंगल सिस्टम में हमें एक मल्टी लेयर की एयर defence कवरेज और मिसाइल defence कवरेज दोनों को प्रोवाइड करने वाली है। अगला अपडेट ब्रह्मोस मिसाइल की तरफ से, और अभी हम ब्रह्मोस मिसाइल को लेके दो मेजर अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले Philippines और भारत के बीच किए गए ब्रह्मोस डील के बारे में बात करते हैं। तो इस डील के मुताबिक भारत की तरफ से Philippines को ब्रह्मोस मिसाइल की पहली बैच को 2023 के एंड में डिलीवर करने का प्लान किया गया था और भारत की तरफ से भी ब्रह्मोस मिसाइल की पहली यूनिट को Philippines को डिलीवर करने के लिए तैयार कर दिया गया था। लेकिन आखिरी मोमेंट में Philippines की तरफ से बात बताया गया था कि अभी ब्रह्मोस मिसाइल को डिप्लॉय करने के लिए और स्टोर करने के लिए उनकी सभी फैसिलिटी की कंस्ट्रक्शन कंप्लीट नहीं हुआ था, जिस वजह से इनकी डिलीवरी को थोड़ा पोस्टपोन करने के लिए Philippines की तरफ से रिक्वेस्ट किया गया था। और अभी रिसेंटली Philippines की तरफ से भारत को इन्फॉर्म किया गया था कि उनकी जो कंस्ट्रक्शन चल रहे थे वो कंप्लीट हो चुकी है, जिसके बाद अभी भारत की तरफ से इन मिसाइल को Philippines को डिलीवर करने की तैयारी किया जा रहा है। और इसी के साथ ही अभी Philippines BrahMos मिसाइल का पहला एक्सपोर्ट कस्टमर भी बनने वाला है। और इसी के अलावा अभी ये भी सुनने को मिल रहा है कि अभी Greece की तरफ से भी ब्रह्मोस मिसाइल को खरीदने का विचार किया जा रहा है। मेनली अभी Greece और Turkey के बीच टेंशन थोड़े लगातार बढ़ रहे हैं और Turkey पिछले कुछ सालों में काफ़ी तेज़ी से अपनी मिलिट्री को मॉडर्नाइज करने की कोशिश कर रहा है, जिससे Greece के लिए खतरा बढ़ रहा है। और इसी वजह से अभी Greece की defence एक्सपर्ट्स की तरफ से भारत से ब्रह्मोस मिसाइल को एक्वायर करने के बारे में सजेशन दिया जा रहा है। और उनके मुताबिक अगर Greece ब्रह्मोस मिसाइल को हासिल करता है तो Turkey की नेवी कभी भी Greece के करीब नहीं जा सकता और वो इफेक्टिवली इसे टर्किश नेवी की अटैक को डिफेंड कर सकते हैं, जो कि काफ़ी हद तक सही भी होने वाला है। तो अभी अगर Greece की तरफ से ऐसा फैसला लिया जाता है तो भारत को ब्रह्मोस मिसाइल को एक्सपोर्ट करने का एक और मौका मिलने वाला है। फिलहाल अभी तक भारत की तरफ से Greece को ब्रह्मोस को एक्सपोर्ट करने के बारे में इतना फोकस नहीं किया गया था और मेनली ब्रह्मोस को साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में और मिडिल ईस्ट कंट्रीज में या फिर अफ्रीकन कंट्रीज को एक्सपोर्ट करने के बारे में फोकस किया जा रहा था, लेकिन हो सकता है आगे चल के इसको Greece को भी एक्सपोर्ट किया जा सकता है। अगला अपडेट भारत और Guyana की तरफ से। पिछले महीने भारत और Guyana के बीच डोनर 228 aircraft की जो indian वेरिएंट था उसको लेकर एक डील को फाइनल किया गया था, जिसमें Guyana defence forces की तरफ से भारत से दो डोनर 228 aircraft को खरीदने की बात की गई थी। मेनली Guyana defence forces की तरफ से इन aircraft को अपनी मैरीटाइम सर्वेलेंस और पेट्रोलिंग मिशन में इस्तेमाल करने के लिए खरीदने का प्लान किया गया था और इसको खरीदने के लिए भारत की तरफ से भी उनको लाइन ऑफ क्रेडिट को ऑफर किया गया था। ये डोनर 228 की फुल इंडिजिनस वेरिएंट यानी कि Hindustan-228 aircraft होने वाले थे और अभी Guyana defence forces की तरफ से एक ट्वीट में बताया गया कि उनको अभी HAL की तरफ से आज दो Hindustan-228 aircraft को डिलीवर किया गया है और ये HAL के लिए भी बहुत ही बड़ा रिकॉर्ड है जब इतनी कम समय के अंदर HAL की तरफ से किसी aircraft को डिलीवर किया गया है। इन दो Hindustan-228 aircraft को एक सी सेवेंटीन aircraft की मदद से Guyana को ट्रांसफर किया गया था और इनको Guyana की छेदी जगन एयरपोर्ट में अभी ऑफिशियली डिलीवर किया जा चुका है। ये पहली बार है जब भारत की तरफ से Guyana को कोई भी defence सिस्टम को डिलीवर किया गया, एक्सपोर्ट किया गया और इसी के साथ ही भारत की तरफ से भी पहली बार किसी एरोस्पेस इक्विपमेंट को कोई साउथ अमेरिकन कंट्रीज को सप्लाई करना Start किया गया। शुरू से ही भारत इन कंट्रीज में defence सिस्टम को एक्सपोर्ट करने का मौका ढूंढ रहा था और अभी भारत को पहली बार इसमें सफलता मिल चुकी है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।